सब्सक्राइब कीजिए एजब्लू नेटवर्क और बेल आइकॉन दभाना ना फूलिए अब भी मरसी की तरफ से कोई भी मेरे लिए कुछ भी सपोर्ट नहीं आया है अब लगातार आप लगाते जारे कि उन्होंने कालाधन काफी मात्रा में जमा रिया था कि अडमिशन से और मनपा के तरफ से जाता हूं असल में ज्या है एकुली कालाधन महानगर पाली की कि जो कर्मचारी है को ओड ओपिसर है इंजिनियर से उन पे दबाव डालके कांट्रैक्टर पे दबाव डालके गजनन काली ने बहुत सारा कालाधन जमा किया आज नवी में चार पांच घर है उनके मूबे में घर है उनक अना पे सार ये एलिस्टेट एंजिन को नहीं मिल सकता कि इतनी संपत्ति वो जमा कर सकता है जैसे ही मैंने अफायर दर्ज की उनकी जो वकील थे उसी दिनी पुली सेशन में आये मुझे सेट्लमेंट करने के लिए बोल रहते हैं बोल रहते हैं एक बाल सर से बात करो उसके अब तक मुझे अलग अलग तरीके से सर से इक बात करो कुछ सो सेट्लिमेंट हो जाएग आपको जो चाहिए न यह पर मिल जाएगा मेरे बच्चे के साथ मुझे पुलता पर बताई तो होगी हाँ थोड़े टो थोड़े से किष्टों में दो हजार पांज फ़जार एलाग एक दीरे वह सभारा था रॉटी रहुषी और जो ऐ बढ़ शुद गवरी के टी अब जो प्रास्पे पर आने वाले दो बहुशे करें जो से लाइब साट किया था उसने और मैंने जोु जो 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 लाइब स्टाट किया था उसके बाद दिरे दिरे आयटी एड़ाई कि 2000-5000 ऐसे हमारे गर पर रखकम आती थी फिर आगे जा कि एडमिशन से एक दो लाग ऐसे हमारे घर पर आते थे फिर आगे जा कि जैसे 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 बढ़ते गए उनका पर बढ़ता गया फिर महान अगर पाली के से फिर खंटनी द् मैं आप जो आरोप लगा रहे हैं इसका कोई साक्ष्याप के पास है? मैं हमेरे घर उब मैरे घर हर तीन दिन दीन के बाद ये भीक्ली मैरे हाथ में पैसे आते थे 2,600,150,140 को च outrageous उते बुछतों मैं एड हैं जिस तरीक से मैं हात मैं हैं गिस तडहान पर गजवारी टार्sk कर रहा हैं के उपताता कि कभी ना कभी यह ररेड से बड़ताता को तो बार नहीं आपकी जो लो पैसा लेने को पैसा देती दो दीद के पार दूसरी बंदें के लिए आके पैसा लेके जाती गवाय अपने आफ इयर के बात कियए, अप प्लीस थाले में अफ आयर दर्श कराने गई थी अप, यह सिर्स कराने गय थी? कि जो मुझे इतने तेरा सालों से जो मैंने सहा है उस चीज के लिए मैं गई थी बट उसके बाद सलीम शेक करकी जो सर है उनके साथ मैं जब बातचीप की तो उन्हें ने मुझे यही बोला कि मैं मैं आप कंपलेंट मत रजिस्ट्र को अब एंसी करो क्योंकि कैसे न दो दिन को दीजिए आप बहुत घाई कर रहे हो बहुत हरी मैं जा रहे हो तो मैंने बोला कि नहीं मैं डिसिजन लेकर आई हूं मुझे पर दवाउं मत डालो चाहिए उन्होंने बाहर जाटी पूर्मी किया होगा उनकी कोई संबंदी को तो उसके बाद में वहां पर दटी रही मैं कि कैसे ना अंदोलन करके सामने वाले को दबाना फिर प्रेशराइज करके पैसा निकाने इसको हम लोग सीधी भाषा में खंड़नी बोलते हैं तो वही चीज उसे स्टार्ट हुआ था इसके लिए आपने कभी रोका है कि इतना पैसा बहुत टाइम रोका है मैंने अभी तक को दोग मैंने बुल्ला जो तुने कमया तेरा बेटा बढ़ा होके कैसे हाना कि ये चीज ड़े करमा मिलने वाले यह कभी भी मुझे और मैरे लड़के को कार्मा मिलने भाला है अभी जिए मैं कर्य resolu भी करो हुआ यह करे हैं स्टेज पर जाके भाशन फोकता है ना उस बच्चे के लिए तो थोड़ा सा सोच लेकि फोन कर लेकि वह तो उनके ही कॉन्टेक्स से वह बंदा आज यहां तक आया है मेरे इस शाली के पहले जैसे हम लोग रिलेशन्शिक में थे तो उसके लाइफ में दो लड़किया थी एक में थी और एक दूसरी बंदी थी जब मुझे यह पता चला में मुओन करके चली गए थी बट कैसे हुआ ना कि बाद में वो बंदी के पैरेंट सीरे सिंपल थे तो ज उस चीजों में वह इतना एक्साइटेट रहता था कि घर पर इससलिबरेशन रहता था कि वह पाहर दो जानी चाहिए ता कि वह बाहर भी जानी जाहिए मैं कभी समाज कारण राज कारण को प्र नहें कि उनके बंदों को मिली नहीं यह जो जितने पखश के बच्चे रहें कभी मेरे से इंट्रेक्शन नहीं हुआ है क्योंकि उसे यह पता था कि कभी ना कभी में यह बाते बाहर लाओगे तो मैं हमेशा घर महीं रहती थी दभी हुई ही रहती थी करनकि राजकारन करें थी हांकि तुम राजकारन करी हो थी दूझे थी देनन्यम बादी तुम स्टाइब गशे की ऐड़ा में राजकारण करें ऐसा केूर्वां कर्या। बढ़ा तो नहीं बबाबा, यह कुछ नहीं है, मैं एक सर्व सामन्य गुरूरी नहीं हूँ पुलिस अभी एक्षिन ले रहे अगला गदम क्या रहे का रहे का रहे का रहे कुछ नहीं, मैं जाओंगी फिर से एसे पी सर को मिलूंगी, बार बार जा के बिलूंगी ने, तो फिर मेरे अग मैं कोई बाकी चीज नहीं है, मैं परका बार ने, मैं खैसा भी यह कै zelf when police को जा के ही बार को खिलाओंगी जेंके मैं ओधने वाली बाई भी नहीं